इस तरह से लेस ले लिया है हमने। ये छः नंबर की सिलाई है दोस्तों। ये हमारे पास एक्स्ट्रा लेस पड़ा था, हम इसका बनाएंगे आज। आपके पास भी पड़ा हो तो आप भी बना सकते हो। अब हम फंदे डालेंगे इस तरह से। हम तीस फंदे डाल के ले लेंगे। आज हम दो कलर से बनाएंगे एक नया doormat दोस्तों। ये हम तीस फंदा डाल के फिर आपको दिखाते हैं। आप तीस, बत्तीस, चौंतीस, छत्तीस इस तरह से जितना छोटा बड़ा बनाना चाहते हो उतना फंदे ले सकते हो। इस तरह से हमने फंदे डाल के ले लिया है। अब इसे हम पहली सिलाई सीधे सीधे बुन लेंगे। जब दूसरी सिलाई पे हम आएंगे फिर आपको बताते हैं। इस तरह से हमें पहली सिलाई सीधे बुन लेनी है। नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Gharelu Techniques में आप सभी का स्वागत है। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना दोस्तों। ये doormat बहुत ही सरल और आसान तरीका है। ये सिलाई अब हम पूरा करके फिर आप लोगों को बताते हैं। ये सिलाई पूरा हो गया, ये देखिए। इस तरह से हम पहला फंदा उतार लेंगे, धागा आगे ले लिया। ये दूसरा फंदा है, एक फंदे में हमें दो फंदे करने हैं। इस तरह से हम एक फंदा बना लिए। अब इसमें से हम दूसरा फंदा भी बना लेंगे। इस तरह से एक फंदे का हम दो फंदा कर दिए। हर सिलाई में एक एक फंदे इस तरह से हमें इस साइड बढ़ाते जाना है। इसी तरह से ये सिलाई हमें पूरा करना है। लास्ट में आके दिखाते हैं इस सिलाई के। इस सिलाई के लास्ट में हम आ गए दूसरी सिलाई के। ये देखिए, एक फंदा था वो हम बिन लिए, ये धागा आगे ले लिया। ये लास्ट में हम दो फंदे छोड़ देंगे इस तरफ, फिर वापस बुनेंगे। ये सिलाई उल्टी साइड है, ये हम पूरा सीधे सीधे बुन लेंगे। ये हम पूरा करके फिर दिखाते हैं। ये सिलाई पूरी हो गई। अब हम यहाँ से चौथी सिलाई बुनेंगे। ये पहला फंदा उतार लिया, ये धागा आगे ले लिया। अब एक फंदे में से हमें दो फंदे फिर से करना है। एक फंदा निकाला, अब फिर से धागा पलट लिया। अब यहाँ से फिर से एक फंदा और बनाएंगे। ये दो फंदा हमारा बन गया, एक फंदे में से दो फंदा।
अब इसी तरह से हमें बुन लेना है। लास्ट में हमें दो फंदे छोड़ने हैं। सिलाई के लास्ट में हम आपको फिर दिखाते हैं। इस तरह से हम सिलाई के लास्ट में आ गए। पहली सिलाई में दो फंदे छोड़े थे, अब फिर से हम दूसरी सिलाई में भी दो फंदे छोड़ेंगे। यहाँ से धागा आगे ले लेंगे। इस साइड हमें चार फंदे बढ़ाने हैं। ये धागा आगे ले लिया। अब इस तरफ हमारा उल्टा है तो हमें कुछ भी नहीं करना है, सीधे सीधे बुन लेना है। ये उल्टी साइड की सिलाई पूरी हो गई। अब हम सीधे पे आ गए। पहला फंदा उतार लेंगे, फिर धागा आगे ले लेंगे। अब यहाँ हम दूसरे फंदे में एक फंदा में से दो फंदे करेंगे। एक निकाल लिया, दूसरा हमने धागा पीछे करके फिर से एक और बनाएंगे एक फंदा। एक फंदे का दो फंदा हो गया इस तरह से। इसी तरफ हमें हर सिलाई में एक एक फंदे बढ़ाते जाना है। अब इस साइड का हम पूरा फंदा बढ़ा के फिर आपको दिखाते हैं लास्ट में हमें क्या करना है। इसी तरह से हमें दूसरी साइड दो दो फंदे हर सिलाई में छोड़ना है। ये देखिए, धागा आगे करके फिर बुनना है और उस तरफ हमें एक एक फंदे हर सिलाई में बढ़ाते जाना है। टोटल हमें चार फंदे इस तरफ हमें बढ़ाना है। इस तरफ हमने दो दो फंदे हर सिलाई में छोड़ते गए हैं। लास्ट में दो फंदे करके फिर हमने छोड़ दिया है यहाँ। ये देखिए, लास्ट में दो फंदे छोड़ा हुआ है। इस साइड हमें दो दो फंदे ही छोड़ना था। इस तरफ हम चार फंदे बढ़ाया हुआ है। हर सिलाई में एक एक फंदे बढ़ाते गए थे। चार फंदे हमारा बढ़ गया, वहाँ स्टॉप कर दिया। फिर हम ऐसे बुन लिए और इस तरफ हम दो दो फंदे छोड़ते गए। लास्ट का दो फंदे छोड़ के स्टॉप कर दिया। अब यहाँ से हम बुनना स्टार्ट करेंगे फिर से। ये पहला फंदा उतार लिया, धागा आगे ले लिया, ये फंदा हम बुन लेंगे। अब हमें दो फंदे से चार फंदे करना है। ये दो और एक्स्ट्रा ले लिया, यहाँ से घुमा लिया। अब ये हम चारों पलट के फिर से बुन लेंगे। इसी तरह से हमें हर सिलाई में दो दो फंदे लेते जाना है वापस। जिस तरह से हमने छोड़ा था दो दो फंदे, उसी तरह से हमें लेना भी है।
अब हम इस साइड आ गए, पहला फंदा उतार लिया। उसी तरह से हमें फिर से करना है। पिछली बार हमने चार फंदे बुना था, अब की बार हम छः फंदे लेंगे। ये चार हो गया, ये दो हम आगे बढ़ा लेंगे। ये दो फंदे हमें और ले लेना है। इसी तरह से हम ये डिज़ाइन पूरा करेंगे। इसे हम आगे बुन के दिखाते हैं। इस तरह से हमने आगे बुन लिया। ये हम यहाँ तक आ गए लास्ट में। अब यहाँ से हम फंदे घटाएंगे। उस साइड हमने बढ़ाया था, चार फंदे बढ़ाया था, तो चार जोड़ा हम छोड़ देंगे और दो एक्स्ट्रा छोड़ेंगे। टोटल हम दस फंदा छोड़ देंगे। इस तरफ हमने चार फंदे बढ़ाया था, इसी तरफ हम दूसरी तरफ घटाएंगे। अब पहला फंदा उतार लेंगे। इस तरह से धागा आगे ले लिया। अब दो फंदे का हम एक फंदा कर देंगे इसी तरह से। इसे हम बुन लेंगे। ये देखिए, दो फंदे का हमने एक फंदा कर दिया। अब ये सिलाई हमें ऐसे बुन लेनी है। लास्ट में आके फिर बताते हैं। यहाँ हमने दो फंदे का एक फंदा किया हुआ है। इसी तरह से हमें घटाना है। नीचे की साइड पांच फंदे, इस साइड जब पांच फंदे छूटता है यानी दस फंदे छूटता है तो वहीं से हमें फंदे घटाना चाहिए। ऊपर से फंदे घटाना चाहिए, नीचे तो इसी तरह से हमें बुन लेना है। ऊपर जब हम आते हैं हर सिलाई में एक एक फंदे घटा लेना है, चार फंदे। ये दूसरी बारी भी देख लीजिए आप। ये पहला फंदा उतार लिया, दो फंदे के हमें एक फंदा करना है। इस तरह से हमने दो फंदे का एक फंदा कर दिया, घटा दिया। अब इसी तरह से हमें बुनते जाना है। उधर हमने दो फंदे छोड़ा हुआ है लास्ट में, उसे भी ले लेंगे। इसी तरह से हमें पूरा कर लेना है। ये पूरा हो गया। ये लास्ट का दो फंदा बचा हुआ है और सारे फंदे हमने घटा दिया। चार फंदे बढ़ाया था, चार फंदे हम इस साइड घटा दिए। ये हम इस तरह से अब पूरा कर लेंगे। जितना फंदा हमने फंदे डाल के लिया था उतना फंदा हमें चाहिए। अब यहाँ लास्ट में उतना ही फंदा बचना चाहिए। इसमें टोटल छः कली आएगी दोस्तों। इस तरह से वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना, कमेंट करके ज़रूर बताना आप सभी को हमारी वीडियो कैसी लगी। बहुत ही सरल और आसान तरीका है दोस्तों, आप लोग भी बनाइए। इसी तरह से दोस्तों हम हमेशा एक नए तरीके का वीडियो लाते रहेंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए दोस्तों धन्यवाद।